मिनिस्टर रहे हैं, इसलिए बोल रहा हूं कि इस समय भी वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। और जिस मंच पे वो बोल रहे थे, कितने बड़े बड़े लोग बीजेपी के वहां पर बैठे थे, उन्होंने जिस प्रकार से बच्चियों के बारे में टिप्पणी करी, जिस प्रकार से अभी हमने नवरात्रों में देवी, ये सारे जगह देवी पूज रहे थे, कन्या पूज रहे थे बीजेपी वाले। इन्होंने कार्यक्रम बनाया अंकिता भंडारी वाले मामले को डाइल्यूट करने के लिए पूरे प्रदेश में बच्चियों की कन्या पूजन का, लेकिन बच्चियों के बारे में, बेटियों के बारे में, बहनों के बारे में, माताओं के बारे में उनकी क्या सोच है, इससे सड़ी हुई, गली हुई और घटिया सोच क्या हो सकती है कि वो कह रहे हैं कि अगर धन चाहिए तो लक्ष्मी को पटाओ, अगर विद्या चाहिए तो सरस्वती को पटाओ, अगर आपको शक्ति चाहिए तो दुर्गा को पटाओ। इससे घृणित बयान भगवान शंकर के बारे में जो हमारे आराध्य हैं, और हम लोग तो इसलिए भी क्योंकि हमारे यहाँ केदार का वास है, केदारनाथ जी हैं, हमारे कण कण में माँ भगवती और शंकर भगवान है। शंकर भगवान के लिए, विष्णु भगवान के लिए, देवी देवताओं के लिए, और बच्चियों को संदर्भ बना करके रेफरेंस किसका कि सब कुछ बच्चियों को दे दो, और उसके बाद देवी देवताओं का इस प्रकार का अपमान। और मैं ये उनका पागलपन भी नहीं कहूंगा, ये जानबूझ करके किया गया है, ये वास्तव में इनका कैरेक्टर है, ये जानबूझ करके किया गया काम है, ये टिप्पणी जानबूझ करके ये बयान उनका दिया गया है। क्योंकि अगर पागलपन का दौरा उन्हें पड़ा होता तो बीजेपी के कुछ लोग उनको पकड़ करके मंच से नीचे ले जाते। लोग बैठे हैं वहां पे, बच्चियां बैठी है, पार्टी के लोग ताली बजा रहे हैं, बच्चियां स्तब्ध हैं, महिलाएं जो वहां पर बैठी है वो स्तब्ध हैं, लेकिन उनका इतना घृणित बयान ये मैं इसलिए जोड़ रहा हूं कि ये पूरी पार्टी का कैरेक्टर है। लेकिन इनको ये नहीं मालूम कि शुंभ निशुंभ को, महिषासुर को, चंडमुंड को किसने संहार किया, किसने भस्मासुर को मारा, किसने रक्त बीज का प्राण हरे, इनको मालूम नहीं है। जिस भगवती का वो अपमान कर रहा है, जिस भगवती का वो ये इस तरह से तिरस्कार कर रहे हैं, जिस प्रकार की शब्दावली, मतलब इन्होंने मोदी जी का जो नारा था, मैं तो मोदी जी से पूछना चाह रहा हूं आप लोगों के माध्यम से, प्लीज इसको जरूर कहिए कि कांग्रेस ने नरेंद्र मोदी जी से पूछा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा था, आपके एक सीनियर लीडर ने इसको बेटी बचाओ बेटी पटाओ का नारा बना दिया है। क्या भारतीय जनता पार्टी की उत्तराखंड इकाई और क्या भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में इसको स्वीकार करती है, जो परिवर्तन उन्होंने नारे का कर दिया है?